लौज में मिली थी बारवी के छात्र का सौव बाहर गेट पिटती रही प्रेमी का अंदर था प्रेमी का लास भागलपुर में लौज के अंदर 17 साल के लड़के की फंदे से लड़की लास मिली गौतम कुमार इसी लौज में रहकर इंटर की पढ़ाई करता था बताया जा रहा है कि वो प्रेम प्रसंग के चलते गौतम ने खुद कुशी कर ली उसकी मौत के थोड़ी दिर बाद लॉज में एक लड़की आ पहुँची वो उस रूम के बाहर दरवाजा पिटने लगी जिस रूम में गौतम की लास मिली थी लोगों से उसे एक बार दिखाने के लिए मिन्नत करने लगी लड़की ने कहा प्लीस गेट खोलिये मुझे बस एक बार उसे देख लेने दीजिये लड़की बार बार मिन्नत कर रही थी लेकिन उसकी बातों को कोई नहीं सुन रहा था लड़की बार बार रोते रोते पुलिस से गेट खुलनी की गुहार लगाती दिखी, वहीं छातर के मौत के बाद वहाँ जूटे लोग उससे बार बार पुस्ते की तुम कौन हो, इस सवाल पर लड़की खामोस थी, वो बस लड़के को एक बार देखना चाहती थी, हलाकि के नवा टोली, निवाशिश्वर्गे कैलास सा के 17 साल के बेटे गौतम के रुप में की गई है, मिर्तक के रूमेट्स का कहना है कि गौतम पिछले एक साल से इसी लोज में रहकर पढ़ाई करता था, गौतम का किसी लड़की के साथ प्रेम प्रशंग चल रहा, रात में वो अपने कमरे में ही मौजूद था, इसके बाद बगल वाले कमरे में जाकर उसने खुद कुशी कर ली, सुबह 10 बजे गौतम के रूमेट्स प्रिंस ने जब उसे कमरे में नहीं देखा तो उसने लौज में रहकर दूसरे छात्र और मालिक को इसकी जानकारी दी, जब सभी न उसे ढूंडा तो बगल के कमरे में गौतम का सौ फंदे से लटका मिला, इधर घाटना के जानकारी मिलते ही ततारपूर थाने ठेतर की पुलिस मौके पर पहुच गई और मामला की जानकारी मिर्तक के परीजनों को दे दी, परीजन नौगचिया से भागलपूर के लिए करवाना हो चुके हैं, आगी की कारवाई पुलिस कर रही है